अब अपना क्लाइमेटिक फैक्टर का जो बचा हुआ पार्ट था उसे देख लेते हैं। अभी तक अपना सोलर रेडिएशन और टेम्परेचर वाला पार्ट है वो कवर कर चुके हैं इसके फर्स्ट पार्ट में। सेकंड पार्ट में हमें देखना है विंड, मॉइस्चर और फ्लड वाला पार्ट। ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं एप्लीकेशन इसके चलते रहते हैं तो इसे देखना पड़ता है। अगर विंड की बात की जाए तो इसके बहुत पॉजिटिव और नेगेटिव इम्पैक्ट हमें मिलते हैं, लेकिन क्योंकि नेगेटिव इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा पॉपुलर होते हैं तो सबसे पहले नेगेटिव इम्पैक्ट ही देखेंगे कि आखिर तेज़ विंड यानी कि स्ट्रॉन्ग विंड हमें कैसे नेगेटिवली इम्पैक्टेड करती हैं। तो उसका फर्स्ट बेस्ट एग्जांपल है कि ऐसे एरिया, खासकर अपनी जो माउंटेन रीजन है, अगर कोई पहाड़ी है उसके टॉप पे अगर कोई प्लांटेशन है, जैसे ये जो ट्री है वो ये माउंटेन जो है उसकी एज पे है, रिज पर है, तो इसे इस साइड से कंटिन्यूस स्ट्रॉन्ग विंड मिलती रहती है। इसका रिजल्ट होता है कि यहाँ के जो ट्री है वो एक तो छोटे हो जाते हैं, small in size and it become flag tree. क्यों? क्योंकि इनकी साइड में क्या है, ट्री की ब्रांचेज जो है वो दोनों साइड ही ग्रो करती है, इस साइड भी ग्रो करती है और इस साइड भी ग्रो करती है। लेकिन क्योंकि इस साइड की ब्रांच को कोई स्ट्रेस नहीं है, किसी भी टाइप का विंड के साथ स्ट्रगल नहीं करना पड़ता है, तो ये आराम से सर्वाइव करती हैं। लेकिन इस साइड की विंड को यहाँ से जो आने वाली जो स्ट्रॉन्ग विंड है उनके साथ कंटिन्यूस स्ट्रगल करना पड़ता है, लड़ना पड़ता है, तो वो वहाँ पर बच नहीं पाती है, वो ब्रेक हो जाती है। स्पेशली इनिशियल स्टेज में ही वो ब्रेक हो जाती हैं। तो इसका रिजल्ट होता है कि यहाँ इस टाइप के ट्री मिल जाते हैं जिनमें एक साइड पूरा पूरा क्राउन है, वो एक साइड है, सिंगल साइडेड है। इन्हें बोलते हैं फ्लैग ट्री, जैसे कि आपने कहीं फ्लैग लगा रखे हो। ये यूजुअली कहाँ पर मिलेंगे अपन को, जो माउंटेन रीजन है, खासकर माउंटेन की रिज रीजन पे। जैसे अगर इसे माउंटेन मान लो तो इसकी जो रिज रीजन है यहाँ पर अपन को फ्लैग ट्री देखने को मिल जाएंगे। और यूजुअली वैली के कंपेयर में जो हिली रीजन है यहाँ पर स्ट्रेस ज़्यादा होता है, तो ये जो स्टेम है या ट्री जो है वो शॉर्ट हाइट में होते हैं। शॉर्ट हाइट में होने के दो रीजन होते हैं यहाँ। फर्स्ट तो ये है कि हाइट के साथ देखो जो वैली है, सपोज यहाँ पर ये अपना वैली रीजन है, यहाँ पर मॉइस्चर की अवेलेबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है। तो प्लांट की अगर हाइट ज़्यादा भी है तो उसे सफिशिएंट मॉइस्चर अवेलेबल है, वो आराम से मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करके उस लेवल तक पहुंच पाता है। यानी कि अगर प्लांट की हाइट ज़्यादा है तो उसके लिए मॉइस्चर की रिक्वायरमेंट भी ज़्यादा है, मोर रिक्वायरमेंट है और वैली में मॉइस्चर काफ़ी इनफ है, तो वो उसे इजीली अवेलेबल करवा पाता है और वो सर्वाइव कर लेता है। लेकिन जो हाइट है, हाइट पे जाने के साथ साथ फर्स्ट थिंग तो ये है कि मॉइस्चर की अवेलेबिलिटी कम हो जाती है, ज़्यादा अवेलेबल नहीं है। तो अगर प्लांट की हाइट बहुत ज़्यादा है, उसे ज़्यादा मॉइस्चर की रिक्वायरमेंट है, जबकि वहाँ पर अवेलेबल है ही नहीं, तो फिर वो कैसे सर्वाइव करेगा। तो इसलिए एक टाइप से मॉइस्चर स्ट्रेस उसकी हाइट को कम कर देता है। सेकंड है जो विंड है विंड स्ट्रेस जो है वो भी इसमें रिस्पॉन्सिबल करता है, क्योंकि विंड डेसिकेटिंग इफेक्ट छोड़ेगा इस पर। इवेपोरेशन या इवेपोट्रांसपिरेशन जो है वो इस रीजन में बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, जबकि उसमें मॉइस्चर है नहीं, तो फिर वो भी इम्पैक्ट करेगा। तो फ्लैग ट्री और शॉर्ट जो स्टेम वाले ट्री है वो यूजुअली हमें जैसे ही हम हाइट पे जाएंगे तो जो हाइट रेट हाइट रीजन है माउंटेन की, वहाँ पर हमें ये इसी टाइप के प्लांट देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट है, जैसे अक्सर हमारे यहाँ केस आते हैं, अपने यहाँ साइक्लोन आ गया कोई, तो उड़ीसा है, आंध्र प्रदेश है, जो अपने कोस्टल रीजन है, वहाँ पर अक्सर इस टाइप की कंडीशन बन जाती है कि जो साइक्लोन आया और उसने फैनी आया, नाग आया, कोई भी आया, उसने जो ट्री है उन्हें रूट से अपरूट करके इस टाइप से रोड को ब्लॉक कर दिया। तो ये क्या हुआ, विंड जो है, विंड ने एक टाइप से प्लांट को है उन्हें फेंक दिया, थ्रो कर दिया, तो इन्हें बोलते हैं विंड थ्रो। ऐसा भी होता है कि कुछ प्लांट ऐसे होते हैं मीन्स बहुत ही स्ट्रॉन्ग टाइप के, विंड कैसी भी हो वो ना जाते हैं, तो उन्हें बोलते हैं विंड फार्म। थोड़े हार्ड टाइप के, रूट सिस्टम बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, इनका डीप रूट सिस्टम है, तो वो विंड फार्म होते हैं, वो इजीली उखड़ते नहीं हैं। कई बार रैप्चरिंग भी हो जाती है, जैसे प्लांट है हवा के साथ है नहीं टूट पा रहा है, लेकिन इतना हिलता है कि उसका जो इंटरनल टिश्यू है वो डैमेज हो जाता है। और क्या हो सकते हैं कि जैसे सॉइल इरोजन है, आपने विंड इरोजन सुना ही हुआ है। एवेपो ट्रांसपिरेशन, ट्रांसपिरेशन में दो चीज़ें होती हैं, एक है एवेपो, ये जो प्लांट हैं ये करते हैं ट्रांसपिरेशन, ये अपनी लीव्स के थ्रू क्या कर रहा है, ट्रांसपिरेशन। दूसरा है जो अपनी सॉइल है वहाँ से वाटर का एवापोरेशन होता है। एवापोरेशन मीन्स आपके पास जो छत होगी, रूफ जो होगी, आप उस पर जा कर के मॉर्निंग में जाइए और एक बाल्टी पानी उस पर छोड़ के आ जाइए, लेकिन अगले दो तीन घंटे बाद आप चाहोगे तो वो वाटर जो है वो गायब हो जाएगा। तो वो गया कहाँ? जो आपकी रूफ थी, छत थी, उसने एब्जॉर्ब नहीं किया, बल्कि जो हीट थी रूफ की, उसने जो अपना लेटेंट हीट है उसे एब्जॉर्ब करके जो वाटर था वो एवापोरेट हो गया है, स्पेस में चला गया, इसमें स्काई में चला गया अपना। अब इवेपोट्रांसपिरेशन का सेंस होता है कि जब इवेपोरेशन और ट्रांसपिरेशन की जो प्रोसेस है दोनों एक साथ चल चल रही हो, तो जो विंड है वो इवेपोरेशन को भी बढ़ाता है और ट्रांसपिरेशन को भी बढ़ाता है। तो इवेपोट्रांसपिरेशन जो रेट है वो विंड से बहुत ज़्यादा होती है। यहाँ पर जो अभी बताया गया था कि यहाँ पर जो विंड स्ट्रेस बहुत ज़्यादा होता है तो वो क्या कर रहा है, वो यहाँ एवापोरेशन भी बढ़ा रहा है और ट्रांसपिरेशन भी बढ़ा रहा है, यानी कि एवापो ट्रांसपिरेशन की रेट जो है उसे विंड यहाँ बहुत ज़्यादा कर रही थी। इसका एक रिजल्ट हो रहा था कि यहाँ प्लांट जो है हाइट पे उनकी हाइट थोड़ी छोटी हो जाती है। और अगर आप और हाइट में जाएंगे तो एक एक हाइट आ जाती है। <clears throat> इसके बाद प्लांट का ग्रोथ करना ऑलमोस्ट निगलिजिबल होता है, क्योंकि उसके बाद प्लांट को जो रिक्वायरमेंट है न्यूट्रिएंट की, स्पेशली वाटर की, वो अवेलेबल नहीं हो पाता है। तो उसे बोलते हैं हम टिम्बर लाइन। तो वो जो लाइन है, इसके बाद फिर हमें स्क्रब वेजिटेशन मिल जाती है। वो भी स्क्रब किस टाइप की, भले ही आप हिमाचल में हो यानी कि कोल्ड एरिया में हो, फिर भी आपको डेजर्टिक टाइप की वेजिटेशन मिल जाएगी, कोल्ड डेजर्ट वाली, और वो बिल्कुल वैसी होगी जैसे हॉट डेजर्ट की वेजिटेशन है, जीरोफाइटिक। क्यों? क्योंकि उनके साथ भी वही मॉइस्चर स्ट्रेस का इशू है। नेक्स्ट होता है साल्ट स्प्रे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। साल्ट स्प्रे के साथ क्या है कि अपने जो समुद्र है इसमें ऑब्वियसली जो इवेपोरेशन है वाटर का वो हो रहा होगा, इवेपोरेशन होता है, इसके साथ जो साल्ट पार्टिकल्स हैं वो भी उसके साथ एयर में आ जाते हैं। जब ये साल्ट पार्टिकल एयर में आ जाते हैं, और यूजुअली होता है क्या, दिन के टाइम में, इन ड्यूरिंग डे टाइम हमारी जो सरफेस है, सरफेस से विंड जो है वो ऊपर की साइड, ऊपर की साइड अपलिफ्ट होती है और ओशियन से सरफेस की तरफ विंड का बहना स्टार्ट हो जाता है। तो ये विंड जो आ रही है समुद्र से, ओशियन से लैंड की तरफ, उसमें साथ में आ जाते हैं ये साल्ट पार्टिकल्स, और ये साल्ट पार्टिकल्स जो कोस्टल रीजन है उनकी जो सॉइल है उस पर एक टाइप से स्प्रे कर दिया जाता है। ये एक बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव है, कैटास्ट्रॉफिक होता है वहाँ की सॉइल, सॉइल के लिए, क्योंकि ये वहाँ की सॉइल सैलिनिटी बढ़ा देते हैं। और फिर वो एक बहुत सारी टाइप की वेजिटेशन है जो वहाँ ग्रो नहीं कर पाती, क्योंकि हाई सैलिनिटी में मेजोरिटी जो ट्री स्पीसीज है वो सर्वाइव नहीं कर पाते हैं। फिर फॉरेस्ट फायर है, अब उससे जानती हो कि एक जगह आग लगी हो, ये जो विंड है उसे बहुत सारी जगह फैला देती है। अब इसके देख लेते हैं पॉजिटिव इम्पैक्ट। पॉजिटिव में एक तो देखेंगे सीड डिस्पर्सन में, कॉनिफर्स में खासकर ये होता है कि प्लांट जो है उसने अपने सीड को प्रोड्यूस किया और विंड ही है जो उसके सीड को एक जगह से दूसरी जगह तक लेके जाएगी। तो ये जो है इसे बोलते हैं एनिमोचोरी, यानी कि सीड का डिस्पर्सल। याद रखने के लिए थोड़ा आसानी जाती है। एनिमो मतलब होता है विंड एंड चोरी का मतलब थीफ, जैसे ये चोरी कर रहा है, चोर है, तो एनिमोचोरी मीन्स ये क्या करेगा, ये सीड को जो अपना वीट है या कोई भी है जो ग्रेन है उसको ये थीफ है वो लेके जा रहा है। तो एनिमोचोरी जो विंड है वो सीड के डिस्पर्सन में रोल प्ले करती है। ये उसके साथ साथ प्लांट के जो पॉलिनेशन है उसमें भी रोल करती है, पॉलिनेशन जो हो रहा है उसमें भी, तो उसे बोलते हैं फ्ली।
एनिमोफिली। तो एनिमोफिली, एनिमोचोरी दोनों में रोल प्ले करती है, खासकर जो अपने कॉनिफर्स है उसमें तो दोनों ही होते हैं। इसमें अगर कॉनिफर्स में जाएंगे तो हम इसमें फोर्थ सब्जेक्ट होगा अपना इसमें इंडियन ट्री स्पीसीज, उसमें आप पढ़ोगे। जैसे सपोज एग्जांपल पाइनस रॉक्सबर्गी को ले लेते हैं, चीड़ पाइन, कॉनिफर्स बना लिया है। अब इसमें क्या होगा कि जो फीमेल कॉन है वो होगा अपर साइड में और मेल कॉन होगा वो होगा लोअर साइड में। ये ट्री उगेंगे कहाँ, इस टाइप की माउंटेन रीजन पे। विंड जो है वो नीचे से जा रही होगी। ये मेल कॉन से क्या होगा, पोलन ग्रेन बनेंगे, पोलन बनेंगे यहाँ पर। कोई दूसरा यहाँ पर ट्री होगा कॉनिफर्स का, उसमें भी मेल यहाँ होंगे, फीमेल कॉन इधर होंगे। तो ये जो पोलन ग्रेन है वो इस टाइप से विंड के साथ ऊपर जाते हैं और इस टाइप से ये फीमेल कॉन से घूम करके जाते हैं। ये रहा कॉन और उसका रिजल्ट होता है इनके बीच में पॉलिनेशन। तो ये एक टाइप से विंड जो है वो पॉलिनेशन में काफ़ी रोल प्ले करता है। थर्ड थिंग है वेजिटेशन का डिस्ट्रीब्यूशन। कोई भी वेजिटेशन है वो विंड अपने साथ जिस डायरेक्शन में सीड लेके जा रही है उसी डायरेक्शन में वो धीरे धीरे टाइम के साथ स्प्रेड होती जाएगी। तो इसका डिस्ट्रीब्यूशन है। रेनफॉल का पैटर्न मान जानते ही अपन, north east monsoon, south west monsoon, wind के डाइवर्जन मतलब विंड जो है उसके रिवर्सल के साथ ही ये मानसून का आना जाना चलता है अपना। इसमें नेक्स्ट अपना आएगा हिस्सा मॉइस्चर वाला। मॉइस्चर से रिलेटेड चीज़ें जो भी अपन को देखनी है मॉइस्चर और फ्लड में, ये एक बेसिक थी, थीम है जो हम जियोग्राफी वगैरह में पढ़ लेते हैं। यहाँ Silviculture में ऐसे कोई क्वेश्चन आने वाले अपने है नहीं। तो मॉइस्चर के लिए क्या है कि अपने यहाँ इंडिया में अगर मानसून की बात कर ली जाए, यानी कि रेनफॉल की बात की कर ली जाए, तो फाइव टाइप की रेनफॉल होती है। एक जो अपने मानसून मेनली जो अपनी है वो तो ये अपनी साउथ वेस्ट मानसून वाली है जो अपनी जून से सितंबर के बीच में चलती है। जून से सितंबर ये मानसून से आने से पहले जब नॉर्थ इंडिया में दर गर्मी पड़ रही होती है, अपना समर चल रही होती है, उस टाइम पर भी कुछ बीच बीच में रेनफॉल हो जाती है। इसे बोलते हैं प्री मानसून रेनफॉल। इसके बाद जब मानसून अपना रिवर्स होने शुरू कर देता है तो नॉर्थ ईस्ट मानसून आएगा, लेकिन नॉर्थ ईस्ट मानसून और साउथ वेस्ट मानसून के बीच का पीरियड होता है वो लगभग दस पंद्रह दिन का, जिसमें विंड जो है वो धीरे धीरे करके रिवर्स डायरेक्शन में जा रही होती है। जो पहले अगर नक्शा बना लेते हैं डायग्राम, पहले विंड की जो डायरेक्शन है वो ये रही होगी, वो अब रिवर्स हो रही होती है। तो एकदम अचानक से नहीं होती है कि जैसे अपने स्विच दबाया और रिवर्स हो गई, हाँ, उसे थोड़ा टाइम लगता है। तो ये ड्यूरिंग टाइम में जो बीच का पीरियड है उसमें आते हैं साइक्लोनिक डिप्रेशन, ये अपना बीच का पीरियड है। तो ये डिप्रेशन वगैरह हैं, ये उड़ीसा है, जो कोस्टल रीजन है, उनमें काफ़ी अच्छा खासा मॉइस्चर की अवेलेबिलिटी करवा देते हैं। और लास्ट में अपना दिसंबर जनवरी फरवरी तक आता है वेस्टर्ली डिस्टर्बेंस।
ये जो जनवरी फरवरी के टाइम पे जो मॉइस्चर मिल जाती, खासकर जो वीट क्रॉप है नॉर्थ इंडिया में, उसको मॉइस्चर जो अवेलेबल करवा देती है, वेस्टर्ली डिस्टर्बेंस कराती है। जो ब्लैक सी है, मेडिटेरियन सी है, वहाँ से मॉइस्चर घूम करके यहाँ तक आ जाती है। और उस टाइम पे फार्मर को ये बेनिफिट होता है कि उन्हें वीट के लिए एक एक्स्ट्रा इरिगेशन की ज़रूरत नहीं पड़ती इससे। तो अपने यहाँ फाइव टाइप की जो रेनफॉल है वो है, इनमें थोड़ा थोड़ा देख लेते हैं। जैसे प्री मानसून रेनफॉल है तो अपने यहाँ उसे एक, क्योंकि उस टाइम पे बैसाख का टाइम चल रहा होता है और जब बीच में एकदम मेन इशू होता है कि नॉर्थ इंडिया में उस टाइम पे दर गर्मी पड़ रही होती है, टेम्परेचर है वो फोर्टी एट तक पहुंच जाता है, फोर्टी एट, फोर्टी नाइन, कुछ जगह फिफ्टी की क्रॉस करने पे होता है, फोर्टी नाइन तक हो जाता है। तो इतना ज़्यादा जो हीटअप है उसका रिजल्ट होता है कि साउथ वेस्ट जो मानसून है वो खिंच रहा है, मेडागास्कर मस्करीन हाई बेसिन से वो आ रहा है, लेकिन ऐसा नहीं कि वो आएगा, उससे जब आएगा तब आएगा। तब तक क्या है कि जो अपना बे ऑफ बंगाल है <clears throat> यहाँ से कुछ मॉइस्चर आ जाती है यहाँ पर तड़क धड़क के साथ साथ, तो उसे हम बोलते हैं काल बैसाखी। बैसाखी होता है, बैसाख का मंथ होता है, लेकिन काल क्यों, डेथ उस टाइप का, ये एकदम तड़क धड़क गरजने वाला होता है, लोगों को लगता है जैसे उनका काल आ गया है, क्योंकि ये जब एकदम बरसता है अचानक बहुत हीटअप की वजह से आ रहा है, तो बिजली गिरना, बिल्कुल बादल तड़कना दर तरीके से एकदम जो टॉरेंशियल रेनफॉल होगी, तो इस टाइप की कंडीशन होती है। तो कई बार इस टाइप का क्वेश्चन आता है कि ये जो काल वैसाखी है वो क्या है, तो वो एक टाइप से प्री मानसून रेनफॉल है। और होगी कहाँ, ऑब्वियसली जो कोस्टल रीजन है, जो रिलेटेड एरिया है अपने नॉर्थ इंडिया है, वेस्ट बंगाल, आसाम जो कोस्टल रीजन है, तो इस पूरे रीजन में ये हो जाता है। और नॉर्थ इंडिया में क्यों, क्योंकि उस टाइम पे सबका जो हीट का जो मेन सोर्स है वो नॉर्थ इंडिया होता है। इसी को कर्नाटक रीजन में मैंगो शॉवर बोलते हैं। कर्नाटक और जो तमिलनाडु का लगा हुआ रीजन है, नीलगिरी प्लेट्यू का, तो उसमें जो बेंगलोर के आसपास का रीजन है उसमें इसे मैंगो शॉवर बोल देते हैं। रीजन उसके पीछे यही है कि उस टाइम पे मैंगो जो है वो मैच्योरिटी पे होता है और वो गिरने वाला होता है, क्योंकि मैंगो की जो ब्रांच है, ये फ्रूट है, ये ब्रांच है, ये फ्रूट जिस ये छोटे से पार्ट से लटका हुआ है, अगर गर्मी पड़ रही है ये सूख जाएगा तो मैंगो प्री मैच्योर ही नीचे गिर जाएगा। ये जो काल बैसाखी है ये कुछ मॉइस्चर बढ़ा देता है एयर में, जिससे ये गिरने से बच जाता है और रिजल्ट है कि मैच्योर अपनी पूरे मैच्योर होने के बाद ही गिरता है, तो इसलिए वो मैंगो शावर वगैरह टर्म यूज करते हैं। <clears throat> इसके बाद अपना आता है साउथ वेस्ट मानसून, जैसे आप जानती हो। फिर अपना थर्ड पिलर आएगा साइक्लोनिक डिप्रेशन, जो अक्टूबर से नवंबर के बीच में चलेगा।
ये नवंबर के आसपास जैसे साइक्लोनिक ये आया था, बुलबुल आया था अपने यहाँ, तो ये सारी चीज़ें बीच में चलती रहती हैं। साइक्लोन वगैरह के डिस्कशन का अपने यहाँ कोई ऑब्जेक्ट नहीं है। फिर आएगा अपना north east monsoon. North east monsoon के साथ यही देखना है कि बेसिकली जो मानसून आ रहा है हमारे यहाँ विंड कहाँ से इंटर कर रही है इस रीजन से, तो इस मानसून से नॉर्थ इंडिया को कोई खास बेनिफिट है नहीं। लेकिन जब ये विंड है सर्कुलेशन में इंटर करके जब वेस्ट बंगाल वे से इधर रिटर्न होती है, तो ये जो तमिलनाडु का रीजन है, तमिलनाडु कुछ पार्ट आंध्रा का और कुछ पार्ट कर्नाटक का, तो ये वाला जो रीजन है बेसिकली यही रीजन है जिसे नॉर्थ ईस्ट मानसून से सबसे ज़्यादा बेनिफिट है। तो उस टाइम पे सबसे ज़्यादा बेनिफिट ये नॉर्थ ईस्ट का यही लेते हैं, इन्हीं को इसमें रीजन में जो अपना रेनफॉल है वो बहुत ज़्यादा होती है इसमें, इसे देख लो। नेक्स्ट अपना लास्ट आता है वेस्टर्ली डिस्टर्बेंस। इसका ये है कि इसके अपना जो मेडिटेरियन सी है और अपना की जो ब्लैक सी वगैरह है वहाँ से मॉइस्चर अपलिफ्ट होके आती है। अपना जो डायग्राम, ये मॉइस्चर जो है वो इंटर करती है इस रीजन में और ये अपने मॉइस्चर के साथ साथ यहाँ पर करती है नॉर्थ इंडिया में रेनफॉल। ये रेनफॉल कर रही होती है तब जब नॉर्थ इंडिया में उस टाइम पे वीट को ग्रो कर रहे होते हैं लोग। अब वीट में लगभग फोर या फाइव इरिगेशन देने होते हैं, उसी टाइम पे ये थोड़ा रेनफॉल करा देते हैं तो इरिगेशन की ज़रूरत थोड़ी कम पड़ जाती है। तो इस टाइप से ये कहीं ना थोड़ा फार्मर को हेल्प कर देते हैं। मॉइस्चर के बाद अपना आता है फ्लड वाला केस। उसमें वही उसके कॉजेज़ क्या हो सकते हैं, कॉमन सी चीज़ें जैसे हम लोगों ने सिविल वगैरह में पढ़ी रखा होगा डिजास्टर मैनेजमेंट पे, या नॉर्मल पढ़ ही लेते हैं। नेक्स्ट होता है कि ये फ्लड डैमेज क्या कर देते हैं, जो भी आपने अगर Forestry की बात की जाए तो कोई भी प्लांटेशन आपने कर दिया पूरे को वॉश आउट कर देते हैं। सॉइल इरोजन का इशू है, सॉइल एयरेशन का इशू है। रिमेनिंग थिंग्स जो है कि इससे जो अपना वाटर लॉगिंग है उससे किस टाइप की समस्याएँ खड़ी होंगी, ये यहाँ डिस्कस करने की ऑब्जेक्टिव नहीं है। टाइम के साथ ये पर्टिकुलर जब सॉइल के चैप्टर आएंगे तो वहाँ पर हम इन चीज़ों को डिटेल में डिस्कस करेंगे। यहाँ पर बस ये देख लो कि हाँ ये सारी चीज़ें चल रही हैं जो कुछ समस्याएं खड़ी कर रही हैं, बस ख़त्म। यहाँ अपना जो क्लाइमेटिक फैक्टर वाला जो चैप्टर था वो कंप्लीट हो चुका है। नेक्स्ट अपना आएगा सॉइल, क्योंकि जो प्लांट है, प्लांट को ऊपर से जो मिलने वाला था क्लाइमेट से वो तो हो चुका अपना, अब उसको ज़मीन से जो मिलने वाला है उन चीज़ों को देखेंगे। अब ज़मीन के मुद्दे पे अपने दो पार्ट आते हैं, एक है कॉन्सेप्चुअल पार्ट। कॉन्सेप्चुअल पार्ट का मतलब कि फॉरेस्ट सॉइल क्या होती है, सॉइल क्या होती है, सॉइल कैसे बनेगी, उसका डिस्ट्रीब्यूशन क्या है, सॉइल की केमिकल, फिजिकल, बायोलॉजिकल प्रॉपर्टी वगैरह वगैरह, सॉइल की क्लासिफिकेशन वगैरह ये चाहते हैं। अब इसके लिए अपने पास इसी सेक्शन मतलब पेपर वन का सेक्शन बी, बी में एक पूरा डेडिकेटेड सब्जेक्ट है आपका फॉरेस्ट सॉइल। तो ये सारी चीज़ों को हम वहाँ पढ़ेंगे, यहाँ अपना पर्पज़ नहीं है वो।
यहाँ अपना पर्पज है सॉइल में रिलेटेड है तीन चीज़ें हैं, एक है माइकोराइजा, दूसरा माइक्रो न्यूट्रिएंट, तीसरा है बायो फर्टिलाइजर। यहाँ पर माइक्रो न्यूट्रिएंट बेसिकली यहीं से लिंक है, लेकिन यहाँ, यहाँ पर निपटा लेंगे तो थोड़ा आसान हो जाएगा अपन को, उधर सॉइल में ज़्यादा देखने की ज़रूरत पड़ेगी नहीं। तो तीन चीज़ें देखना है, ध्यान रखें, एक माइकोराइजा है, दूसरा अपना बायो फर्टिलाइजर निपटाएंगे और तीसरा माइक्रो न्यूट्रिएंट। माइकोराइजा को समझते हैं कि आखिर ये है क्या। माइकोराइजा, माइको का मतलब होता है फंजाई, माइकोलॉजी, माइको राइजा का मतलब होता है रूट्स, राइजोम, राइजोम मतलब रूट जोन। ये एक्चुअल में क्या है, एक टाइप का रिलेशनशिप है, सिम्बायोटिक रिलेशनशिप है, जिसमें ये जो फंजाई है ये एक टाइप से जो प्लांट्स हैं, हायर प्लांट्स हैं, उनके साथ एक रिलेशनशिप में चले जाते हैं कि भाई तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, बस वैसे ही चलता है यहाँ। फंजाई ये बोलता है कि भाई कुछ न्यूट्रिएंट हैं, कुछ हार्मोन्स हैं और बहुत कुछ है जो प्लांट्स, प्लांट एब्जॉर्ब नहीं कर पा रहा है या प्लांट की जो लिमिट है एब्जॉर्प्शन की उसके बाहर है, या सिंपल वे में बोलें तो प्लांट की औकात से बाहर है। तो फंजाई बोलता है कि भाई वो हम कर लेंगे, बस आप एक काम किया करो कि हम फोटोसिंथेसिस नहीं कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि जो फंजाई है उसके पास क्या नहीं होता, उसके पास नहीं होता है क्लोरोफिल। क्लोरोफिल ना होना मतलब फोटोसिंथेसिस नहीं होना, मतलब वो फूड का खुद, फूड जो उसकी खाना है वो खुद नहीं बना सकता, तो वो अवेलेबल करवाएगा कौन, प्लांट। तो इस टाइप से दोनों बोलेंगे तुम मुझे खाना दो, मैं तुम्हें नीचे से मिनरल्स, पानी, प्रोटेक्शन, डिफेंस, हार्मोन ये सब दूंगा। तो ये एक टाइप का इनके बीच में सिम्बायोटिक रिलेशनशिप है। अब रिलेशनशिप है तो उसके भी कुछ स्टेजेज हो सकती हैं, जैसे दोस्ती होती है तो दोस्ती की भी कुछ लिमिट होती हैं, दोस्ती में भी कुछ टाइप हो जाते हैं, that's why उसी के सिमिलरली यहाँ माइकोराइजा है उसके भी कुछ टाइप हो गए। तो बेसिकली उसके तीन टाइप होते हैं, एक है एक्टोमाइकोराइजा, दूसरा एंडोमाइकोराइजा और तीसरा होता है एक्टो एंडोमाइकोराइजा। यहाँ पहला पढ़ेंगे, पहला है एक्टोमाइकोराइजा। एक्टो का मतलब क्या है, आउटर। इसमें क्या है कि जो सपोज ये प्लांट है, ट्री है, इसकी रूट है, यहाँ पर ये रूट थी, फंजाई ने क्या किया इस रूट के कि उसकी आउटर कवर, आउटर कवर पर फंजाई के जो फिलामेंट थे वो उसके साथ अटैच हो गए। फंजाई के जो फिलामेंट हैं वो क्या करेंगे, सपोज यहाँ पर सॉइल है, सॉइल से फास्फोरस है, फॉर एग्जांपल फास्फोरस एक मिनरल है जो प्लांट की रूट है वो एब्जॉर्ब नहीं कर पा रही थी, क्योंकि यहाँ की सपोज सॉइल है वो बहुत ज़्यादा एसिडिक थी, तो एसिडिक होने की वजह से फास्फोरस जो है वो अनअवेलेबल फॉर्म में आ चुका है।
यानी कि वो फॉर्म जिसमें प्लांट एब्जॉर्ब कर पाते हैं उस फॉर्म में नहीं है, वो इस, इस टाइप की फॉर्म में चला गया है जिसमें प्लांट उसे एब्जॉर्ब नहीं कर पाते हैं। तो फंजाई क्या करेगा, बोला टेंशन मत लो, मैं हूँ ना। तो ये जो फंजाई के फिलामेंट है ये इस फास्फोरस मिनरल्स के साथ केमिकली रिएक्ट करेंगे और फास्फोरस को उस सॉइल से रिलीज करके एब्जॉर्ब करके इस प्लांट को देंगे। यहाँ ध्यान देने बात ये वाली बात ये है कि यहाँ फंजाई के जो फिलामेंट हैं ये इसकी जो रूट की सेल है उसके साथ साइटोप्लाज्मिक कनेक्शन नहीं बना रहे हैं। ये रूट की जो सेल के जो इंटरसेलुलर है उस स्पेस में चले गए हैं। ये क्या करेंगे, यहाँ से फास्फोरस को एब्जॉर्ब करके यहाँ तक पहुँचा देंगे, लेकिन इसके बाद फास्फोरस की जो एंट्री होगी वो ऑटोमेटिकली ना हो करके जो नॉर्मल तरीका है प्लांट का एब्जॉर्ब करने का वो प्लांट उसी टाइप से करेगा। यानी कि ये कुछ इस टाइप का है कि आपके पास वीट नहीं है तो ये जो फंजाई है ये बाहर से खाना टिफिन पैक करके लेके आएगा और आपके पास रख देगा। बस यहाँ सेल का काम ये है कि वो टिफिन खोल करके खाने को खाएगी, उसका जो खाना है वो उसे खुद खाना होगा, टिफिन को खुद खोल के खाना होगा। इसे बोलते हैं एक्टोमाइकोराइजा। एक्टो मीन्स आउटर। अब ऐसा हो या, यानी कि यहाँ पर फंजाई जो है वो प्लांट सेल के साथ डायरेक्ट साइटोप्लाज्मिक कनेक्शन में नहीं है। तो इस केस में फंजाई को क्या करना पड़ेगा, ये जो रूट है उसके चारों तरफ से वो बहुत ही ज़्यादा तरीके से पूरी गुथी हो गई, क्योंकि उसको एक्चुअल में कम्युनिकेशन उतना बेटर नहीं है, तो ये चारों साइड से उसकी कवर कर देगी। तो इसे बोलते हैं फंगल मेंटल। तो यहाँ एक तो याद रखना है कि एक्टोमाइकोराइजा में जो फंजाई है वो फंगल मेंटल बनाता है और वो जो सेल है उसके साथ साइटोप्लाज्मिक कनेक्शन में नहीं होती है। ओके, ये तो बेसिक चीज़ें समझ में आ गई होंगे उम्मीद करता हूँ। एक नेक्स्ट माइकोराइजा जिसे बोलते हैं एंडोमाइकोराइजा। इसमें क्या है, फंजाई जो है, फंजाई प्लांट सेल के अंदर जाके, जैसे ये फंजाई का जो फिलामेंट है वो इस सेल के अंदर जाके उसके साइटोप्लाज्म के साथ कनेक्ट हो गया। यानी कि अब अगर यहाँ से ये फास्फोरस को एब्जॉर्ब करेगा तो एब्जॉर्ब करके ये सेल स्पेस में नहीं छोड़ेगा, अब सीधा प्लांट सेल के अंदर जाएगा। यानी कि सामने वाला जो टिफिन है वो पैक करके नहीं ले आएगा, वो घर पे लेके आएगा, टिफिन खोलेगा और खाना उठा के आपके मुंह में रखेगा।
सीधा सीधा। तो ये एंडोमाइकोराइजा है वो डायरेक्ट सीधा का सीधा साइटोप्लाज्म के साथ कांटेक्ट बनाना है। अब क्योंकि जो फंजाई है वो साइटोप्लाज्म के साथ डायरेक्ट कांटेक्ट बना रही है, इसका मतलब है कि फंजाई जो है वो थोड़ी एडवांस टाइप की है। वो एक्टो वाला पुराना रिलेशनशिप रहा होगा, बाद में डेवलपमेंट के फेज में जो इवोल्यूशन हुआ उसमें लेटर फेज के पार्ट है, लेटर फेज की कंडीशन है, यानी कि कुछ इवॉल्व फंजाई इसमें इन्वॉल्व होंगे। सेकंड थिंग, क्योंकि अब डायरेक्ट कम्युनिकेशन है तो इन्हें जो फंगल मेंटल है, जैसे कि यहाँ पर जो फंगल मेंटल बना रहे थे, ये मेंटल बनाने की ज़रूरत नहीं होती है। तो ये रहा एंडोमाइकोराइजा। इसके बीच का एक थोड़ा डिफरेंस समझ लेते हैं एक्टो और एंडो के बीच में। एक आप स्ट्रक्चर में समझ में आ गए होंगे कि यहाँ पर जहाँ फंगल मेंटल बन रहा था, यहाँ पर ये फंगल मेंटल जैसी स्ट्रक्चर नहीं है। यहाँ जो फिलामेंट है वो सेल के डायरेक्ट साइटोप्लाज्म के साथ कनेक्शन में नहीं थे, यानी कि फंजाई के जो हाइफी है, यानी कि जो फिलामेंट है वो सेल के जो साइटोप्लाज्म है उसके साथ डायरेक्ट कांटेक्ट में नहीं थे, जबकि यहाँ वो उसके साथ डायरेक्ट कम्युनिकेशन कर रहे हैं। तो जैसा मैंने बोला कि ये जो एक्टो है ये प्रिमिटिव टाइप का है, यानी कि इसमें फंजाई जो है, फंजाई है, इसके लगभग पाँच क्लासेस आती है फंजाई की, फाइव क्लासेस आती हैं फंजाई की, इनका जैसा इवोल्यूशन हुआ उसके हिसाब से। तो यहाँ जो एस्कोमाइसिटीज और बेसिडियोमाइसिटीज जो इनके ग्रुप हैं फंजाई के, वो इन्वॉल्व होते हैं एक्टोमाइकोराइजा में, जबकि फाइकोमाइसिटीज जो कि एडवांस फंजाई आती है वो इन्वॉल्व होती है एंडोमाइकोराइजा के फॉर्मेशन में। तो इसी इसलिए इसे बोलते हैं वैस्कुलर आर्वस्कुलर माइकोराइजा, क्योंकि ये डायरेक्ट वैस्कुलर टिश्यू के साथ क्लैंप कनेक्शन बनाती है, उसके साथ कॉम्बिनेशन बना लेती है। ज़्यादातर जो प्लांट्स है, खासकर कॉनिफर्स है, उनमें यही अपना होता है एक्टोमाइकोराइजा। लेकिन आज के टाइम के जितने भी एडवांस प्लांट हैं, मेजोरिटी प्लांट जो है, यानी कि जो एंजियोस्पर्म है, उनमें यही होता है अपना। और ये जो जिम्नोस्पर्म है वो कम एडवांस होते हैं, एंजियोस्पर्म ज़्यादा एडवांस है। अगर आप क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे तो इस टाइप से आएगा कि थैलोफाइटा, फिर ब्रायोफाइटा, फिर टेरिडोफाइटा, फिर आएंगे अपने जिम्नोस्पर्म और लास्ट में एंजियोस्पर्म। एंजियो में भी सबसे पहले आते हैं डाइकोट और फिर आते हैं अपने मोनोकोट। मोनोकोट को ज़्यादा एडवांस माना जाता है। तो यहाँ पर अपना जो जिम्नोस्पर्म है ये थोड़े कम डेवलप है, इसके साथ एस्को और बेसिडियो वाले बनाते हैं। और ये जो अपना डाइकोट है उसमें बनाते हैं ये अपने फाइकोमाइसिटीज यानी कि हर्बेसियस। आज के टाइम पे मेजोरिटी में जो है वो एंडोमाइकोराइजा होता है। जो थर्ड माइकोराइजा का टाइप है एक्टो एंडोमाइकोराइजा।
उसका मतलब है कि देखो नेचर में कभी भी ऐसा नहीं होता है कि कांग्रेस पार्टी सत्ता में रहेगी या बीजेपी रहेगी, ऐसा नहीं होता है। यहाँ पर भी ऐसे ही है, ये ऐसा नहीं होता हमेशा कि दोनों दोनों बिल्कुल दो नॉर्थ पोल और साउथ पोल एक से रहेंगे, या तो ये मिलेगा या वो मिलेगा। हाँ, नेचर में इनका मिक्सअप फॉर्म ज़्यादा मिलता है, यानी कि जहाँ एक्टो और एंडो दोनों का कॉम्बिनेशन है, वहाँ एस्को बेसिडियो भी है उसी ग्रुप में, फाइकोमाइसिटीज, ये एक टाइप से जॉइंट गवर्नमेंट है, जॉइंट वेंचर है, तो उसे बोलते हैं एक्टो एंडो माइकोराइजा। तो इस टाइप से तीन ग्रुप बन जाते हैं। और अगर आप IFS का एग्जाम लिख रहे हैं तो बेटर है आप इन तीनों को लिखें, क्योंकि मेजोरिटी एक्टो एंडो पर ख़त्म हो जाती हैं और जब आप थर्ड पिलर लिखेंगे तब आपको एक एक्स्ट्रा जो एज है क्वेश्चन में वो मिल जाती है। अब इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं, बहुत सिंपल से क्वेश्चन है, इन्हें आप बिल्कुल लिख सकते हैं। Discuss in detail the kind of mycorrhiza and benefit derive by the plant from them, कि हम इनके माइकोराइजा के काइंड क्या, कितने टाइप के हैं। तो आप स्टार्ट कैसे करेंगे, माइकोराइजा की डेफिनेशन लिखेंगे, फिर उसके टाइप लिखेंगे, फिर उससे क्या बेनिफिट ड्राइव होते हैं वो उन्हें लिखेंगे। बेनिफिट को अभी अपन अगली स्लाइड में डिस्कस करेंगे। फिर यहाँ discuss between ecto and endomycorrhiza, वही घूम फिर करके वही क्वेश्चन चलते रहे हैं। In respect of structure and function, या 2011 में पूछा था कि माइकोराइजा की जो एक्टो एंडो के बीच का जो डिफरेंस है वो उनकी स्ट्रक्चर और फंक्शन में कैसे वेरिएशन है। तो स्ट्रक्चर में आप देख सकते हो कि एक तो बेसिक है इसका फंगल मेंटल वाला, दूसरा है इसका साइटोप्लाज्मिक कनेक्शन कि जो एंडोमाइकोराइजा है उसमें वो डायरेक्ट जो रूट कॉर्टेक्स सेल है उनके साथ साइटोप्लाज्मिक कॉन्टैक्ट में है फंगल हाइफी यानी कि फंगल फिलामेंट, जबकि एक्टो में नहीं है। तो एक टाइप से सीधा स्ट्रक्चरल चीज़ है वो समझ में आ जाती है आपको। फंक्शन में आप समझ ही सकते हो कि फंक्शन में ऑलमोस्ट इनमें बहुत मेजर फंक्शन डिफरेंस नहीं होता है, लेकिन हाँ थोड़ा बहुत एंजाइमेटिक डिफरेंस है, लेकिन आप इतने पर काम अपना चल जाता है। अब इसके फंक्शन क्या है, यानी कि माइकोराइजा जो हम पढ़ रहे हैं <clears throat> उसका हमारे लिए इम्पोर्टेंस क्या है। ये 2017 में भी इस टाइप का क्वेश्चन आ रखा था कि माइकोराइजा के बेनिफिट वगैरह क्या है और इसके इनोकुलेशन वगैरह कैसे करते हैं। इनोकुलेशन में ज़्यादा कुछ है नहीं, नोट्स में दे रखा है, उसे यहाँ डिस्कस करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन उसका इंपॉर्टेंस समझ लेते हैं। पहला इंपॉर्टेंस क्या है कि कोई भी प्लांट है, स्टार्टिंग अपनी बार बार अपन कर रहे थे फास्फोरस के एब्जॉर्प्शन में। फर्स्ट ले लेते हैं, ये एक प्लांट है, इसके पास फोर रूट्स हैं। ये फोर रूट्स हैं, इन रूट्स के आपने रूट शेयर वगैरह पढ़े होंगे, तो इनके कुछ रूट्स हेयर हैं, लेकिन इसका जो सरफेस एरिया है वो एक लिमिटेड है, ये उससे ज़्यादा ग्रोथ नहीं कर सकता है। जो रूट हेयर है उतना ही है, तो उससे इसकी जो वाटर एब्जॉर्प्शन करना है या मिनरल्स एब्जॉर्प्शन करना है उसके लिए उतना ही कर सकता है जितना इसके पास रूट है।
इसके साथ आ जाता है फंजाई। वो बोलता है कि टेंशन नहीं लो, इसका सपोज ये जो रूट हेयर है इसको मैं यहाँ ले लेता हूँ, इस रूट हेयर को मैं इतना बड़ा बना देता हूँ। ये जो फंगल फिलामेंट है वो इसके साथ रूट हेयर के साथ अटैच होकर के इस टाइप की स्ट्रक्चर बना लेती है। एक फंजाई का फिलामेंट ये इस पूरा फंजाई लगा हुआ और उसने यहाँ पर अपने फिलामेंट फैला रखे हैं। तो इस टाइप से क्या हुआ कि जो टोटल सरफेस एरिया है रूट का वो इंक्रीज हो गया, जिससे वाटर का एब्जॉर्प्शन है, मिनरल्स का एब्जॉर्प्शन है, उसे ये आसानी से एब्जॉर्ब कर लेता है। यानी कि पहले की कंपेयर में अब वाटर और मिनरल्स का एब्जॉर्प्शन बहुत ही आसानी से हो जाता है। एक पहला बेनिफिट। ये जो बेनिफिट है इन्हें ध्यान से दो, ध्यान दो, ये केवल यही इम्पोर्टेंट नहीं है, इनका इम्पोर्टेंट ना केवल Silviculture बल्कि आगे भी चलेगा। चार पांच ऐसी जगह है जहां ये माइकोराइजा का प्रैक्टिकल एप्लीकेशन है आपके क्वेश्चन की राइटिंग में। जैसे एक क्वेश्चन आता है, जस्ट एग्जांपल जिससे आपको इसका इम्पोर्टेंस समझ में आया। एक क्वेश्चन आता है कि जो यूजुअली हमारी जो फॉरेस्ट प्लांटेशन है वो फेल हो जाती है क्यों, तो ये माइकोराइजा वहाँ पर भी अप्लाई होता है। दूसरा कि हमें ये जो ड्राउट टॉलरेंस है उसको इंक्रीज करना है, यानी कि फैल ना हो तो उसमें कैसे एप्लीकेशन होगा, क्या किया जा सकता है, तो उसमें भी ये माइकोराइजा अप्लाई होता है। तो यहाँ क्या है कि एक तो वो सॉइल मॉइस्चर और मिनरल्स की अवेलेबिलिटी बढ़ा देगा। दूसरा, ऐसे मिनरल्स जो अनएब्जॉर्बेबल फॉर्म में है, जैसे कि अगर किसी सॉइल का जो पीएच है वो बहुत ज़्यादा है, हाई पीएच या लो पीएच पे कुछ ना कुछ ऐसे मिनरल्स होते हैं जो अनअवेलेबल फॉर्म में चले जाते हैं, रिजर्व फॉर्म में चले जाते हैं। तो जो फंजाई है वो केमिकल सीक्रेट करेगा और उनको एब्जॉर्ब कर लेता है, जबकि प्लांट की लिमिट है वो उसे एब्जॉर्ब नहीं कर सकता, लेकिन फंजाई कर सकता है। तो ये उन्हें अवेलेबल फॉर्म में कन्वर्ट करके एब्जॉर्ब कर लेता है। थर्ड है, कुछ फंजाई नाइट्रोजन फिक्सेशन में भी रोल प्ले कर देते हैं। तो ऐसी सॉइल जहाँ नाइट्रोजन की कमी है, अगर उनके साथ माइकोराइजल रिलेशन है तो प्लांट को नाइट्रोजन की डेफिशिएंसी झेलनी नहीं पड़ती है, यानी कि उसे सर्वाइवल के चांसेस बहुत ज़्यादा है। प्लांट को प्रॉपर ग्रोथ के लिए चाहिए हार्मोन्स। सपोज प्लांट का किसी वीड ग्रासेस के साथ अगर कंपटीशन है तो स्ट्रेस हो रहा है, प्लांट को तेज़ी से ग्रोथ करना है और ग्रोथ के लिए हार्मोन चाहिए और वो हार्मोन अवेलेबल नहीं है, तो वो जो ग्रासेस वगैरह है उनके साथ हार जाएगा, फेल हो जाएगा, रीजनरेशन उसका फेल हो जाएगा। जैसे कि हम साल में पढ़ेंगे आगे डाईबैक फिनोमेना इन सूर्या रोबस्टा। तो यहाँ पर क्या है कि बहुत सारे जो हार्मोन है, स्पेशली ऑक्सीजन है, जिब्रेलिन है, साइटोकाइनिन है, इनका जो फंजाई है वो प्रोडक्शन करता है और एक टाइप से प्लांट की जो ग्रोथ है, उसकी जो हाइट ग्रोथ है, रूट ग्रोथ है, उसको सपोर्ट देता है। तो प्लांट रैपिडली ग्रोथ करता है। और जो सबसे इम्पोर्टेंट है वो है डिजीज रेजिस्टेंस, बीमारियों से प्रोटेक्शन में हेल्प करता है फंजाई।
ये बीमारियों से प्रोटेक्शन में कैसे रोल प्ले करेगा, इसके दो एग्जाम्पल है, मीन्स दो वे है, टू वे हैं इसके। फर्स्ट क्या है, सपोज ये इंसेक्ट है, ये प्लांट है जिस पे इस इंसेक्ट ने अटैक कर दिया। हर प्लांट का आप लोग अभी इस लेवल पे नहीं पढ़ना होता है, लास्ट में आप जाओगे तो ये समझ लेना, जैसा एक 2012 में वो जो स्पेस वाली जादू वाली मूवी आई थी, नॉट अपने इंडियन हॉलीवुड की जो मूवी आई थी, तो उस टाइप का है कि प्लांट पूरे दुनिया के जितने भी प्लांट हैं वो हमें समझ में नहीं आता, लेकिन वो आपस में कम्युनिकेट करते हैं, कम्युनिकेशन करते हैं। वैसे यहाँ पर है कि जैसे अगर कोई प्लांट है उस पर किसी इंसेक्ट ने अटैक कर दिया, तो ये प्लांट क्या करता है, कुछ केमिकल रिलीज करेगा, और ये रिलीज़ करेगा किस लिए, ये बताने के लिए कि इसी इसी की स्पीसीज के जो आसपास प्लांट हैं उन्हें ये बताने के लिए कि भाई लोगों हम पे अटैक हो गया है, मैं मर रहा हूँ, लेकिन तुम अपने आप को बचा सको तो बचा लो। अब इसका कम्युनिकेशन किस टाइप से होगा, जब ये लीफ पे अटैक करेगा तो लीफ से कुछ वॉलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड को रिलीज करेगा। ये वॉलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड एयर के थ्रू दूसरे प्लांट पे पहुंचेंगे, इसकी लीव्स उसको एब्जॉर्ब करेंगी, सेंस करेंगी और ये अपने डिफेंस मैकेनिज्म करना शुरू कर देगा। यानी कि बीमारी नहीं पहुंची उससे पहले ही दूसरा प्लांट जो है वो डिफेंसिव जो केमिकल है वो करना शुरू कर देता है। अब इसे क्या, कैसी डिफेंसिव मैकेनिज्म अडॉप्ट करनी चाहिए इस इंसेक्ट से लड़ने के लिए, वो कैसे पता पड़ेगा, क्योंकि जब इस पर अटैक हो रहा होता है ये भी कुछ रिस्पॉन्स दे रहा होता है। हालांकि इसकी रिस्पॉन्स सपोज इसने चार टाइप की गोलियां चलाई और इसे मालूम पड़ गया कि ये वाली गोली जो है वो सही काम करती है, लेकिन क्योंकि इसकी बहुत ही कमज़ोर हो चुका है तो अब इतनी कंडीशन में नहीं बचा, लेकिन इसने ये बता दिया कि ये वाली बुलेट जो है वो इस इंसेक्ट को मारने के लिए सबसे बेस्ट वे है। तो वो जो वॉलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड है उसने इसको कम्युनिकेट कर दिया और ये उसी टाइप की बुलेट का प्रोडक्शन बढ़ा देगा। जब, जब तक इंसेक्ट इस पर अटैक करने की कंडीशन में आएगा तब तक ही उसे प्रोडक्शन कर चुका होगा, तो जैसे ही इंसेक्ट आएगा ये उसे निपट लेगा। एक तो एयर का कम्युनिकेशन हुआ प्लांट के बीच में, यहाँ फंजाई का कोई रोल नहीं है। दूसरा इनके बीच में रूट टू रूट कम्युनिकेशन होता है। अब रूट टू रूट में होता है क्या कि अगर प्लांट की जड़ें आपस में क्लोजली लिंक है तो वो डायरेक्ट हो जाती है। कई बार क्या है लिंक नहीं होती है तो जो माइकोराइजा है वो एक नेटवर्क का काम करता है एक प्लांट से दूसरे प्लांट के बीच में जोड़ने का। जब इस प्लांट में वो डिफेंसिव केमिकल जो है उनका जो लेवल है इसके सेल शेप में वो बहुत ज़्यादा होगा तो वो जो प्रोटीन है वो फंगल हाइफी के थ्रू इस प्लांट के पास पहुंच जाती है और इस प्लांट को समझ में आ जाता है कि हमें क्या करना है। तो इस टाइप से सेकंड प्लांट जो है वो रेजिस्टेंस डेवलप कर लेता है इंसेक्ट पेस्ट से अटैक से पहले ही।
दूसरा और पहले एक क्वेश्चन देखते हैं, उससे आपको और बेटर समझ में आएगा। How ectomycorrhizal fungi beneficial in increasing soil borne disease of forest nurseries, give example. Ectomycorrhizal fungi जो है वो सॉइल बॉर्न डिजीज़ में कैसे बेनिफिशियल है, यानी कि कैसे रेजिस्टेंस प्रोवाइड करती है। तो उसका पहला एग्जांपल है कि जब किसी एक प्लांट पे कोई इंसेक्ट अटैक करेगा, सपोज इसकी रूट जो है सॉइल बॉर्न की बोल रहा है, बोला जा रहा है, तो कोई सॉइल, सॉइल बॉर्न पैथोजन होगा, जैसे कि फंजाई। डंपिंग ऑफ के लिए राइजोक्टोनिया ले लेते हैं। तो जब राइजोक्टोनिया इस पर अटैक करेगा तो ये प्लांट जो है फंजाई के थ्रू यानी कि माइकोराइजा के थ्रू कम्युनिकेट कर देता है इस प्लांट को, और जब तक राइजोक्टोनिया यहाँ से यहाँ तक पहुँचेगा तब तक ये डिफेंस मैकेनिज्म डेवलप कर चुका होगा। तो एक तो ये बेनिफिट है। दूसरा क्या है, यहाँ पर इन्हें एक्टोमाइकोराइजल बोला था। इसके पीछे एक रीज़न ये है कि देखो ये इसका सपोज रूट थी, इस रूट के एक पार्ट को ले लेते हैं, यानी कि ये प्लांट है समझ में आने के लिए, इसका रूट का एक छोटा सा पार्ट ले लिया ये वाला। जो फंजाई है जो डंपिंग ऑफ कर रहा था, उसके पहले ये जो एक्टोमाइकोराइजा उसने क्या कर लिया, यहाँ एक फंगल मेंटल बना लिया। मेंटल मतलब जो रूट थी उसे चारों तरफ से कवर कर दिया, उसे चारों तरफ से घेर रखा है। जब कोई नया फंजाई आएगा तो उसे जगह ही नहीं है ना, वो अटैच ही नहीं हो पा रही, क्योंकि उसे अटैच होने के लिए जो स्पेस चाहिए वो है ही नहीं, अवेलेबल ही नहीं है, क्योंकि पूरा जो स्पेस था उसे एक्टोमाइकोराइजा ने कवर कर लिया। तो इस टाइप से एक्टोमाइकोराइजा उसे एक स्पेस ना दे करके भी प्रोटेक्शन दे देता है। तो दूसरा बेनिफिट हमें ये हो गया। और भी चीज़ें हैं, धीरे धीरे टाइम के साथ उन्हें भी डिस्कस करेंगे, बट आप इसे सोचो, थिंक करो, चैप्टर पढ़ो और उसके साथ देखो कि और क्या हो सकता है। टाइम के साथ अपन जैसे जैसे Silviculture आगे करेंगे और जब पैथोलॉजी पढ़ेंगे तब उसमें ये चीज़ें और आएंगी आपको। फिर एक नेक्स्ट है माइकोराइजा, तो अपना इतना ही था। नेक्स्ट टॉपिक आएगा इसका सब टॉपिक, वो है बायो फर्टिलाइजर। पहला आता है अपना फर्टिलाइजर। देखो कोई भी प्लांट है उसको ग्रोथ करने के लिए कुछ टाइप के ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक मिनरल्स की ज़रूरत होती है, और वो कहाँ से मिलते हैं उसे, सॉइल से। लेकिन टाइम के साथ सॉइल क्या है, एक्सप्लॉइट हो जाती है, सॉइल में एक जो रिक्वायरमेंट है वो नहीं मिल पाती है। तो उस केस में हम लोग देते हैं फर्टिलाइज़र बाहर से, जैसे आपने देखा होगा यूरिया है, डीएपी है, आजकल जो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं उन्हें भी दे रहे हैं बाहर से।
अब ये जो आप दे रहे हो इसका लगती है आपको पैसा खर्च होता है, खासकर जैसे नाइट्रोजन वगैरह है, फास्फोरस है, उसके लिए आपको पैसा खर्च करना पड़ता है। आप चाहते हो कि एक काम करें, ऐसे ऑर्गेनिज्म को पकड़ के लेके आएँ जो नाइट्रोजन का फिक्सेशन करते हैं। अगर वो नाइट्रोजन का फिक्सेशन बेटर वे में करेंगे, सपोज उन्होंने हर डेली एक केजी नाइट्रोजन का फिक्सेशन किया, तो आपको डीएपी खरीदने की ज़रूरत नहीं है। तो वो डीएपी से सस्ते पड़ते हैं। डीएपी सपोज पड़ रही है आपको सौ रुपये पर केजी, और वो नाइट्रोजन फिक्सेशन जो कर रहा है वो तो नेचर नेचुरल है, उसे तो करना ही करना है। तो वो तो ये समझ लो कि उसे अपने खेत में इंट्रोड्यूस करने पे ये जो ऑर्गेनिज्म है उसे खेत में इंट्रोड्यूस करने की जो पैसे लगे आपको पाँच दस रुपये वही है, रिमेनिंग आपके नाइन्टी एट्टी नाइन्टी रुपीज़ बच गए। तो इस टाइप से ये थोड़ा सस्ता पड़ जाता है, चीप पड़ जाता है। तो इसे बोलते हैं बायो फर्टिलाइज़र। मतलब हमने कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म, सपोज ये एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, सो हम सॉइल में अपने में जो भी अपने पास ये फार्म है बड़ा, उसमें या तो हम इस सीधे सीधे इस माइक्रो ऑर्गेनिज्म को इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, या फिर ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म कुछ प्रोडक्ट कर रहा है, ये कुछ प्रोड्यूस कर रहा है, इसका जो सीक्रेशन है, जो इसके प्रोड्यूस है, इसके उस प्रोड्यूस को हम फार्म में लेके आ रहे हैं। तो या तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म को यूज कर रहे हैं या उसके प्रोड्यूस को हम यूज कर रहे हैं अपने फार्म में सीधा इनोकुलेट कर रहे हैं, जिससे हमारे जो फार्म है या जो सरफेस है या सॉइल है उसकी फर्टिलिटी या प्रोडक्टिविटी बढ़ सके। यूजली हम करते क्या है, सीधे के सीधे जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है उसी को यूज करते हैं। तो क्योंकि माइक्रो ऑर्गेनिज्म एक लिविंग थिंग है, एक बायो है, इसलिए उसे बोलते हैं बायो फर्टिलाइज़र। यानी कि हम फर्टिलाइज़र ना देकर लिविंग थिंग को दे रहे हैं एज ए फर्टिलाइज़र। अब इसमें कौन कौन से आएंगे, वो हमारे पर्पज़ के हिसाब से हैं। जैसे कुछ माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो नाइट्रोजन फिक्सेशन करते हैं उन्हें बोलते हैं नाइट्रोजन फिक्सिंग बायो फर्टिलाइज़र। इसमें अपना आता है जैसे लेग्यूम वगैरह है तो उसमें राइजोबियम दे देते हैं, कुछ जगह एजोला है, एजोटोबैक्टर है, एजोस्पायरिलम है, बीजी वगैरह इनको दे देते हैं, ये भी नाइट्रोजन करते हैं। खासकर ये फ्री लिविंग है, एजोला और एजोटोबैक्टर वगैरह है, ये फ्री लिविंग है। और ये जो एजोला है, एनाबीना एजोली, ये राइस के फार्म में ग्रो करवा देते हैं इसे चावल के खेत में, जिससे वहाँ नाइट्रोजन की डेफिशिएंसी वगैरह वो थोड़ा कम है। ये एजोला एक प्लांट होता है, उसके अंदर एक बैक्टीरिया होता है एनाबीना एजोली। तो जो एनाबीना एजोली है वो इस एजोला प्लांट की पत्तियों में रहता है, और जो एजोला प्लांट है उसे राइस के साथ ग्रो करवा देते हैं। तो क्योंकि एनाबीना जो है वो नाइट्रोजन फिक्सेशन करेगी और वो नाइट्रोजन फिक्सेशन चावल को सीधे वहीं पड़ोस में मिल जाएगी। तो इस टाइप से नाइट्रोजन की जो रिक्वायरमेंट उसे कंप्लीट कर लिया जाता है।
वैसे ही फास्फोरस है, उसकी दिक्कत आती है, फास्फोरस अक्सर इमोबाइल फॉर्म में आ जाता है। इमोबाइल, जैसा मैंने बोला था अभी कुछ टाइम पहले कि टेम्परेचर जो है सॉइल का, सॉरी सॉइल का जो पीएच है वो ऊंच नीचे जब हो जाती है, हायर चला जाए या लोअर चला जाए, तो जो फास्फोरस है वो अनअवेलेबल फॉर्म यानी कि इमोबाइल फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है। तो यहाँ पर भी कुछ है, जैसे माइकोराइजा वगैरह है, कुछ बैक्टीरिया है, सीडोमोनास प्यूटेटा वगैरह है, सीडोमोनास वगैरह है, तो ये उसे कन्वर्ट करवा देते हैं सॉल्युबल फॉर्म में, यानी कि एब्जॉर्बेबल या अवेलेबल फॉर्म में, और उसे एब्जॉर्ब कर लिया जाता है। वैसे कुछ ऑर्गेनिक मैटर को डिकम्पोज वगैरह करने के लिए होते हैं। तो इस टाइप के जो माइकोराइजा को यूज करना है, राइजोबियम को यूज करना है, एजोला को यूज करना है, इन्हें बोलते हैं बायो फर्टिलाइजर। एक कुछ कॉमन से बायो फर्टिलाइजर है जो एमसीक्यू बेस्ड एग्जाम में पूछे जाते हैं, जैसे कि नाइट्रोजन फिक्सिंग के लिए। नाइट्रोजन फिक्सिंग के लिए यूजुअली हम दो चीज़ें यूज करते हैं, एक तो राइजोबियम और दूसरा फ्रैंकिया। देखो मेजोरिटी अपने पास प्लांट होते हैं जिन्हें हम बोलते हैं दाल वाले प्लांट, पल्सेस। पल्सेस यानी कि लेग्यूमिनस। जो लेग्यूमिनस प्लांट्स हैं उनके में by natural by default setting होती है एक टाइप से कि राइजोबियम जो एक बैक्टीरिया है जो सॉइल में होता है वो लेग्यूमिनस प्लांट के साथ काफ़ी लंबे टाइम से इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप में है कि जब भी ये लेग्यूमिनस प्लांट ग्रो करेंगे वो उनके साथ रूट में जा कर के एक सिम्बायोटिक रिलेशनशिप में आ जाता है और वो नाइट्रोजन फिक्सेशन करता है। लेकिन यहाँ जो राइजोबियम है वो लेग्यूमिनस के साथ ही है, नाइट्रोजन फिक्सेशन है लेकिन केवल लेग्यूम में करता है, और सारे जहाँ में केवल लेग्यूमिनेसी फैमिली के तो प्लांट है नहीं, तो जो अदर फैमिली है उनके साथ क्या है, तो अदर फैमिली में खासकर दो प्लांट आते हैं, कैजुराइना और एल्डर, उनको ये फैसिलिटी करता है फ्रैंकिया। और रिमेनिंग जो बहुत सारी प्लांट है, मतलब रिमेनिंग लगभग सेवेंटी एट्टी परसेंट जो प्लांट स्पीसीज बचती हैं वो अभी तक इस टाइप के कुछ रिलेशन में अदर के साथ हैं भी जो इम्पोर्टेंट नहीं है, और रिमेनिंग के पास कोई इस टाइप का सिस्टम अभी डेवलप हुआ नहीं है। इसी टाइप से जैसे फास्फोरस है उसके रिलेटेड अपन फंजाई यूज कर लेते हैं, फ्यूजेरियम वगैरह। इन्हें देख लो, खासकर कुछ ऐसे एग्जाम जिसमें एमसीक्यू और थ्योरी दोनों है, कंबाइंड फॉर्म के फॉर्म के एग्जाम है, जैसे कि सिक्किम का है, सिक्किम में है सिविल और Forestry वगैरह के हैं, तो कंबाइंड है, जॉइंट वेंचर टाइप का चलते हैं एग्जाम, उनमें से देख सकते हैं। लास्ट अपना इसका पार्ट है सॉइल न्यूट्रिएंट। कोई भी प्लांट है उसमें सत्रह टाइप की जो न्यूट्रिएंट है उसे रिक्वायर होते हैं, यानी कि प्लांट जो है उसे सत्रह टाइप के न्यूट्रिएंट है उन्हें रिक्वायरमेंट है। अगर वो सत्रह टाइप के न्यूट्रिएंट जो हैं उन्हें अवेलेबल फॉर्म में नहीं किया जाए, यानी कि उसे अवेलेबल नहीं किया जाए, तो वो प्लांट अपनी ज़िंदगी तो काट लेगा लेकिन वो प्रॉपर वे में नहीं कर पाएगा जो करना चाहिए था। इसलिए उसे बोलते हैं इसेंशियल एलिमेंट या इसेंशियल न्यूट्रिएंट। ये थ्योरी दी थी आर्नोल्ड ने, उन्होंने कुछ क्राइटेरिया बनाए और उसके बेस पे बताया कि टोटल सत्रह एलिमेंट ऐसे होते हैं। एक्चुअल में आर्नोल्ड ने जब इस चीज़ को बताया था उस टाइम पे सोलह एलिमेंट बताए गए थे, बाद में उसमें निकल शायद जोड़ दिया गया था, तो इस टाइप से आज के टाइम पे वो सेवनटीन हो गया है। तो ये सेवनटीन है, उन्हीं को फिर एक कैटेगराइज किया जाता है, मैक्रो न्यूट्रिएंट क्या है, माइक्रो न्यूट्रिएंट क्या है। ये सिविल में अपने IFS में रिटर्न में ऐसा कुछ आता है नहीं, बस आपको एक बेसिक कॉन्सेप्ट समझ लो कि हाँ न्यूट्रिएंट होते हैं, ये ऐसा कुछ चलता है, इसमें आर्नोल्ड ने एक क्राइटेरिया दे रखा था, बस ख़त्म। इससे ज़्यादा अपने पचड़े में पढ़ने की ज़रूरत है नहीं। यहाँ तक अपना जो सॉइल है वो पार्ट अपना हो गया ख़त्म। सॉइल में एक और होता है कि ये मिनरल्स जो हैं वो कौन सा मिनरल्स किस फॉर्म में एब्जॉर्ब किया जाता है। जैसे कि फास्फोरस है वो H two P O four या H P O four two negative, यहाँ पर वन नेगेटिव है, यहाँ टू नेगेटिव है, इन दोनों फॉर्म में एब्जॉर्ब किया जाता है। ये सारी चीज़ें जो है कि कौन सा मिनरल्स किस फॉर्म में एब्जॉर्ब किया जाता है, ये M C Q based exam के लिए ठीक है, अपने IFS में इनका कोई सेंस नहीं है। हालांकि ये नोट्स में दिया गया है, क्यों? क्योंकि कुछ अपने इंडिया के ऐसे एग्ज़ाम है जिसमें एम सी क्यू बेस्ड और रिटन दोनों ही आ रहा है, वो भी IFS वालों के साथ पढ़ रहे हैं, या IFS में ऐसे भी कैंडिडेट हैं जो कहीं ना कहीं फ्यूचर में इस टाइप की प्लानिंग कर रहे हैं कि कोई M C Q based exam भी दे देंगे, तो इसलिए इन्हें इसमें ऐड कर दिया गया। यहाँ अपना जो फॉरेस्ट सॉइल वाला पार्ट है या Edaphic वाला फैक्टर वाला पार्ट है वो ख़त्म हो जाता है। अब इसकी लास्ट एक्सरसाइज देख लेते हैं कि what are the source nature of element consider as essential plant nutrient. Question को कर लो, बेसिक थीम अपन पढ़ ही चुके हैं इसका। यहाँ पर पूछा था कि जो एलिमेंट है उनका सोर्स क्या है, तो जब अपन सॉइल साइंस पढ़ेंगे तो वहाँ पर इन चीज़ों को देखेंगे कि हमें जो फास्फोरस है, देखो बेसिक सोर्स तो अपनी क्या है, सॉइल है। अब सॉइल में इसका पर्पज़ ये होता है, वो है मिनरल्स, कि फास्फोरस किस टाइप के मिनरल से निकल रहा है, नाइट्रोजन कहाँ से मिल रहा है हमें, कैल्शियम है वो किस टाइप के मिनरल से निकल रहा है। तो जब सॉइल में हम मिनरल्स पढ़ेंगे उसमें ये चीज़ें ज़्यादा एक्सप्लेन होंगी। फिर यहाँ एक टाइप से क्वेश्चन, मॉडल क्वेश्चन है, ट्राई कर लेना इसे, discuss in detail various kind of bio fertilizer and benefit derive by them. यहाँ पर अपना सवाल ख़त्म हो जाता है। आपका वैल्यूएबल टाइम देने के लिए थैंक यू। अगर कोई इशू है तो आप यहाँ पर पूछ सकते हैं, और कहीं और भी कोई इशू है, सपोज जो वीडियो है दो टाइप के हैं, एक में जहाँ पर मीन्स आपको केवल ppt दिख रही है और केवल वॉइस ओवर है बैकग्राउंड में, एक तो इस टाइप के है, सेकंड में जहाँ मैं छोटे से साइड में कहीं आ रहा हूँ या फिर पूरे मैन सरफेस पे चल रहे हैं, जो डिजिटल बोर्ड है उस पर है वो है। तो यहाँ पर एक बार थोड़ा कम्युनिकेशन का एक इशू है कि जब डिजिटल बोर्ड पर लेता हूँ या यहाँ पर सरफेस पे आता हूँ शॉर्ट में, तो कुछ इस टाइप के कमेंट आए थे कि इससे क्या है कि डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं। जब केवल वॉइस ओवर है तो आपका पूरा कंसंट्रेशन ppt पर रहता है, तो इसलिए उसे थोड़ा अभी अवॉइड कर दिया गया है। लेकिन आप अगर ऐसा लगता है कि नहीं, डिजिटल बोर्ड और इस टाइप से साइड में जो छोटी स्क्रीन में जो वर्बली डायरेक्ट कम्युनिकेट हो रहा था, अगर वो ठीक है तो फिर हम उस पर शिफ्ट हो जाएंगे हम लोग। Okay, thank you.